दुनिया में सबसे ज्यादा डर आपको कौन सा शब्द सुन के लगता है? वैसे तो जितने मुंह उतनी बातें, लेकिन एक ऑप्शन ऐसा है जिसको सबसे ज्यादा वोट मिलेंगे। काला जादू, ब्लैक मैजिक। अगर ये गलती से कहीं सुनाई दे जाए तो हमारे कान खड़े हो जाएंगे, साथ में दिमाग भी नींद से जाग जाता है। आपको कंफ्यूजन होगा शायद ये तंत्र वगैरह सिर्फ नाटक है, फालतू का ड्रामा करते हैं सब। तो चलो आपका शक आज दूर कर देती हूँ मैं। Virupaksha है तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री से निकलने वाला एक नया खतरनाक बॉम्ब। कंटेंट इतना ज्यादा सॉलिड कि प्रभास की super duper much awaited film Adipurush भी नीचे दब जाएगी। आप शिकायत करते हो ना हॉरर मूवीज में कहानी नहीं होती, तो चलो आज सारी कंप्लेंट खत्म कर दूंगी आपकी। वैसे तो फिल्म शुरू होती है एक लव स्टोरी के साथ। लड़का अपने गांव वापस आया फ्रॉम शहर, नजर पड़ी एक सुंदर लड़की पे, दोनों के दिल आपस में टकरा गए। अब इस लव स्टोरी का विलन कोई इंसान नहीं है बल्कि ये गांव खुद बन जाता है। अचानक से पूरे गांव में होने लग जाती है कुछ अजीबोगरीब मौत, वो जिसमें इंसान से ज्यादा किसी शैतान का हाथ लगता है। और इन सारे मर्डर्स में ना एक चीज बिल्कुल कॉमन है, मरने वाले की हालत इतनी बुरी कि दूसरा इंसान उसको ढंग से देखने की हिम्मत भी ना कर पाए। अब गाँव की रक्षा करता है इसके बीच मौजूद सालों साल पुराना एक देवी देवता का मंदिर। इसके पुजारी बचने का सिर्फ एक रास्ता बताते हैं, पूरे गांव को लॉक कर दिया जाए, ना कोई बाहर वाला अंदर आए ना ही अंदर वाला बाहर जाए। अब ये सब तो चल रहा है प्रेजेंट टेंस में, डर का माहौल, इंसान मर रहे हैं, कोई भूत वगैरह अंदर घुसाया है। अब चलो थोड़ा पास्ट में हिस्ट्री। इस गांव में ना एक कहानी बड़ी मशहूर है, एक पागल सन की तांत्रिक की, जो अपने किसी तंत्र वगैरह को पावरफुल बनाने के लिए छोटे बच्चों की बलि देता था। अब उसका बाद में क्या हुआ वो तो फिल्म देखकर आप पता लगा लेना, लेकिन गाँव वालों को शक है कि इसकी आत्मा वापस आई है जो लोगों को चुन चुन कर मार रही है। मैं आपको फ्यूचर दिखाती हूँ बिल्कुल थोड़ा सा। ये एक एक गाँव वाले चुन चुन कर नहीं मरेंगे, ये सबके सब मरने वाले हैं, एक साथ सबकी बलि दी जाएगी। और कमाल की बात जानते हो क्या, जो इनको मारने वाला है वो खुद इन लोगों के बीच में मौजूद है, मामूली इंसान बनकर, इंसान के शरीर में शैतान। कौन कैसे क्या होने वाला है, बहुत सारे सवाल जिनके जवाब आपको खुद पता लगाने हैं। बस साथ में हनुमान चालीसा रखना, बहुत डर लगेगा। अचानक से स्क्रीन पे जब आप सबसे कम एक्सपेक्ट करोगे ना कि फिल्म में कुछ होने वाला है, बस ठीक उसी मोमेंट पे आपको हार्ट अटैक देने वाले हॉरर सीन्स बिना दरवाजा नॉक किए घुसे चले आते हैं। ब्लैक मैजिक वाले कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल बहुत डरावने तरीके से किया है फिल्म में। शायद रियल लाइफ में और ज्यादा घबरा जाओगे आप अगली बार ये शब्द सुन के। शायद वार्निंग देना भूल गई मैं, लेकिन ये फिल्म कमजोर दिल वालों के लिए बिल्कुल नहीं है। या तो साथ में देख लेना तीन चार का ग्रुप बना के। चलो मैं आपको चैलेंज करती हूँ, फिल्म के क्लाइमैक्स रिवील से पहले आपको घंटा पता नहीं चलने वाला कि फिल्म का असली विलन आखिर है कौन। शर्त लगा लो। कहानी को इतना ज्यादा धोखेबाज वाली राइटिंग के साथ लिखा गया है कि हर दूसरे कैरेक्टर पे शक जरूर होगा, लेकिन यकीन में कभी नहीं बदलता। Sukumar को जानते हो ना आप, अरे पुष्पा झुकेगा नहीं साला वाले मास्टरमाइंड। ये जितने बढ़िया डायरेक्टर है ना, उससे भी ज्यादा कमाल के राइटर भी हैं, हमेशा एक से बढ़कर एक फिल्म। पहले मैंने देखी थी रंगास्थलम, भाई उसके भी एंड सीन से पहले आप समझ ही नहीं पाओगे कि फिल्म का असली ट्विस्ट आखिर था क्या। और अब ये विरूपाक्ष, इसका सस्पेंस भी बहुत ज्यादा खतरनाक है, साथ में हॉरर अलग से भर दिया तो ये कॉम्बिनेशन स्पेशल बन जाता है। अब मुझे पता है कि आपके दिमाग में क्या चल रहा है, थोड़ा बहुत माइंड रीडिंग तो मैं भी कर सकती हूँ। फिल्म देखनी कहाँ पे है, टेंशन नॉट, कपड़े बदलने की मेहनत मत करो, थिएटर नहीं जाना है। नेटफ्लिक्स खोलो, फिल्म आज के आज गर्मा गर्म रिलीज हुई है, तुरंत आईपीएल मैच के बाद रात में देख डालना। अंधेरे में फिल्म का अलग मजा आएगा, I promise. बस साथ में हनुमान चालीसा जरूर रख लेना जी, ठीक है। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.